लेकिन एक इंपॉर्टेंट खबर जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की सब्सिडरी कंपनी को 8000 करोड़ रुपए देने के फैसले को पलट दिया है। इस खबर के बाद रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर में 20 परसेंट की भारी गिरावट है। क्या है खबर, बताने के लिए असीम मनचंदा हमारे साथ मौजूद भी हैं। तो असीम, क्या डिटेल है आपके पास?
देखिए, थोड़ा सा बैकग्राउंड से इस मामले की शुरुआत करता हूँ। ये 2008 का मामला है। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की एक सब्सिडरी कंपनी है दिल्ली एयरपोर्ट मेट्रो कॉरपोरेशन, उसके साथ करार किया था और उस करार को 2012 में तोड़ दिया गया था। उसके बाद ये मामला आर्बिट्रेशन में पहुंचा। दिल्ली हाईकोर्ट के सिंगल जज ने इसको इसमें करीबन सत्ताईस सौ करोड़ रुपए रकम चुकाने के निर्देश दिए। उसके बाद इसके ऊपर इंटरेस्ट और पेनल्टी लगती गई। ये रकम बन करके करीब करीब अब आठ हजार करोड़ रुपए बन चुकी है। ये मामला 2021 में सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा था। सुप्रीम कोर्ट ने जो दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन है उसको ये रकम चुकाने के निर्देश दिए थे। उसके बाद दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन ने एक सुप्रीम कोर्ट में एक क्यूरेटिव पिटीशन फाइल की थी। आज सुप्रीम कोर्ट ने उस क्यूरेटिव पिटीशन के ऊपर अपना फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने अपने पहले वाले फैसले को पूरी तरह से पलट दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो पहले जो फैसला लिया गया था वो पूरी तरह से इलीगल था, इससे जो दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन है उसके ऊपर काफी बोझ पड़ा है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो अब तक सोलह सौ अठहत्तर करोड़ रुपए Delhi metro rail corporation Reliance infrastructure की कंपनी की सब्सिडी को रकम चुका चुकी है, उसको वापस चुकानी पड़ेगी और इस मामले का आर्बिट्रेशन दोबारा से होगा। दोनों कंपनियां दोबारा से आर्बिट्रेशन करेंगी। तो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए यहाँ पर एक काफी बड़ा झटका और दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन के लिए एक बहुत बड़ी राहत है।
हम्म, तो दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन के लिए एक बड़ी राहत और रिलायंस इंफ्रा के लिए एक बड़ा सेटबैक। आज ही आज में दो ढाई हज़ार करोड़ रुपए की मार्केट कैप साफ हो गई और करीब करीब 20 परसेंट का लोअर सर्किट स्टॉक में लगता हुआ दिखाई पड़ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया असीम ये खबर हम तक पहुंचाने के लिए और हमसे इस पर डिटेल में बातचीत करने के लिए। शिल्पा।